आम तौर पर सभी पेड़ पौदे हम इनसानों के लिए बहुत ही यूजफूल होते हैं हमें इंसे कई तरह के लाव होते हैं जैसे हमें फल अनार्ज आदी इनसे मिलता है पर क्या हो अगर वही पेड़ पौदे हमारे लिए घातक साबिथ हो आपको जानकर हैरानी होगी कि ये पेड़ पौधे हमारी जान ले सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कुछ ऐसे ही पेड़ पौधों के बारे में डेडली नाइट सेड को बेला डोना भी कहा जाता है यह प्लैंट एशिया में पाया जाता है इसकी पत्तियों का रंग हलका हरा होता है और फल चमकीले काले रंग का होता है दिखने में जो चेरी के जैसा होता है इस plant की पत्तियों में एट्रोपीन पाये जाता है जो अगर आपके शरीर पे टेच भी हो जाए तो आपका skin red हो जाता है और खुजली करने लगता है नमबर नाइन ओलियंडर ओलियंडर plant का हर एक हिस्सा बहुत ही घातक होता है इसके सेवन से उल्टी, चक्कर, लूज मोशन के साथ इनसान कोमा में भी जा सकता है अगर इसकी पत्ती हमारी skin पर टेच हो जाए तो खुजली होने लगती है और इसके फूल पर बैटने वाली मदुमक्खियों से बना शहद इनसान के लिए बहुत ही हानिक आरक होता है इस पेड में एक वाटरी लेटेक्स होता है जो अगर आँखों को टेच भी कर जाए तो इनसान तुरंत ही अंधा हो जाता है इसे वहां के लोकल ट्राइब्स तीरों को पोईजनेस यानि जहरीला करने के लिए यूज करते हैं नमबर सेवन वाइट स्नेक रूट वाइट स्नेक रूट में अलकोहल ट्रेमोटोल पाया जाता है जो की बहुत ही जहरीला होता है क्या आपको पता है कि अबराहम लिंकन की मा नैंसी हैंक्स लिंकन की भी देथ इसी प्लैंट की वज़ा से हुई थी दरासल उन्होंने जिस गाय का दूद पिया था उस गाय ने भी यही प्लैंट खा लिया था और अगर कोई जानवर इस पौधे को खा लेता है तो उसके दूद और मांस में जहर फैल जाता है नमबर सिक्स रोजरी पी रोजरी पी का पौधा पूरे साल तक फलता है और ये घने जंगलों में पेडों के बीच में पाया जाता है इस पौधे का बीच दिखने में जितना ही सुंदर होता है उतना ही खतरनाक भी होता है अगर कोई इनसान इस पौधे के बस दो बीज खा ले तो तुरंत ही उसकी देथ हो जाएगी सैंड बॉक्स का पेड़ 130 फीट का होता है ये नुकीला और कांटेदार होता है हर एक पेड़ में लिक्वीड होता है अगर इस पेड़ का लिक्वीड हमारे आखों में लग जाए तो हम तुरंत अंधे हो जाएंगे इस पेड़ की सबसे खतरनाक बात ये है कि इस पे इस तरह के फल उपते हैं और ये फल समय समय पर फटते रहते हैं किसी भी समय पर कोई भी फल फट सकता है और इस पेड़ का फल दो सो चालिस किलोमेटर पती घंटा की स्पेड से फटता है अगर इस पेड़ का फल फट जाए तो आपको बहुत ही चोटे आ सकती है नमबर फूर वाटर हेमलोग वाटर हेमलोग को नौर्थ टेंपरेट जोन का सबसे पॉजनेस प्लैंट भी कहा जाता है इसके यूज से पहले तो चक्कर आएगा अब्डॉमिनल पेन होगा और उल्टियां होंगी फिर एक घंटे के अंदर ही इनसान की डेथ हो जाती है मेंली स्प्लैंट को ग्रीक फिलोसफर सौक्रेट्स को मारने के लिए यूज किया गया था क्या आपको पता है कि कोकोनेट को भी एक डेंजरेस ट्री माना जाता है इसलिए नहीं कि इसमें कोई पॉजन होता है कोकोनेट ट्री में कोई पॉजन नहीं होता पर आपको जानकर यकीन नहीं होगा कि coconut से हर साल 150 लोग मारे जाते हैं हर साल लगबग 150 लोगों की death सर पर नारियल गिरने से होती है और कई लोग गले पर, कंधे पर और सर पर नारियल गिरने से घायल हो जाते हैं नमबर टू, सुसाइट ट्री, इस खतरनाक पेड की पहचान, गोल गोल हरे फल और सफेद फूल होते हैं, ये पेड मेंली इंडिया में पाये जाता है, इस पेड के फल बाकी फलों की तरह बड़े ही आम दिखते हैं, लेकिन ये फल बहुत ही जहरीले होते हैं, इसलिए इन फ फलों को तोड़ना नहीं चाहिए, फलों के साथ ही साथ इस पेड में कई तरह के केमिकल्स भी होते हैं, तो फलों को तोड़ना तो दूर आपको इस पेड को छूना भी नहीं चाहिए, इस पेड की पत्तियां गोल गोल होती हैं, और फल एपल की तरह दिखता है, यहां तक क टेस्ट भी एपल की तरह ही होता है लेकिन इस पेड के फल को खाने से कुछ देर बाद मुल लाल हो जाता है गला फूलने लगता है शरीर डर्ध होने लगता है और कुछी देर बाद डेथ हो जाती है जहां जहां पर यह पेड है वहां वहां पर एक बोर्ड रखा रहता है वा बारिस की बूद पत्ती को टेच करके शरीर पर गिरती है उस जगा पर वो एसीड की तरह काम करती है इसकिन रेड हो जाती है और रहसे सा जाते हैं और अगर ज्यादा देर तक आप पेड के नीचे खड़े हैं तो आप बिहोस भी हो सकते हैं और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस पेड का नाम Guinness Book of World Records में दर्ज है Most Dangerous Tree के नाम से अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और साथी में बेल आइकन को प्रेस करके All पर सेट कर दीजे जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए